अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर कतर से साथियों आ रही, साथियों एमओपीएच की तरफ से आ रही है। तो साथियों एमओपीएच की तरफ से बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट की गई है ईद उल अज़हा के वजह से। तो साथियों यदि यदि आपका कोई न्यू बॉर्न बेबी है, यानी कोई बच्चा अभी हाल फिलहाल में जन्म लिया है, यदि आपने उनका बर्थ सर्टिफिकेट को यदि आपने बनने के लिए अप्लाई किया था तो ईद उल अज़हा के दिन भी साथियों आप उस बर्थ सर्टिफिकेट को जाके ऑफिस में जाके आप ले सकते हैं नमाज के बाद। तो ये साथियों अनाउंसमेंट किया गया, एक तरह का नोटिस जारी किया गया एमओपीएच की तरफ से। चाहे वो कुवैती सिटीजन हो या फिर वहाँ का एक्सपर्ट हो, जिनका भी बच्चा हुआ है तो उनका सर्टिफिकेट को आप रिसीव कर सकते हैं ईद के दिन भी। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों बहुत ही बड़ी खबर है। साथियों आप लोगों को पता होगा कि कतर में अभी कोरोना वायरस के केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं, जिसके वजह से वहां पे एमओपीएच की तरफ से फिर से एक बहुत ही बड़ी फैसला लिया गया है। मास्क सभी को मैंडेटरी कर दिया गया है सभी सभी पब्लिक प्लेस में जो कि बंद एरियाओं में रहता है थर्सडे से, यानी कल के दिन से ही दोस्तों बृहस्पतिवार यानी जुमेरात से ही दोस्तों इसे लागू कर दिया गया है। तो यदि आप मस्जिद वगैरह में जाते हो, शॉपिंग मॉल वगैरह में जाते हो या फिर मंदिर वगैरह कुछ में भी जाते हो जो बंद जगह हो, तो वहाँ पे आपको मास्क पहनना पड़ेगा। यदि आप मास्क को नहीं पहनते और पकड़े जाते हो तो फिर आपको पहले जैसा भारी जुर्माना देना पड़ सकता है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही एम्बेसी ऑफ नेपाल की तरफ से आ रही, तो एम्बेसी ऑफ नेपाल की तरफ से साथियों एक नोटिस जारी किया गया है। This is inform all concerned embassy will remain close from Sunday 10 जुलाई 2022 से लेकर 11 जुलाई 2022 ओकेशन ऑफ ईद उल अजहा। तो साथियों बताना चाहूंगा आपको कि ईद उल अजहा की वजह से 10 जुलाई को और 11 जुलाई को वहां पे एम्बेसी जो है वो बंद रहेगा। तो जो लोग भी आप लोग साथियों यदि नेपाल के आप रहने वाले कोई काम था 10 या 11 जुलाई को आप जाने वाले थे तो उस दिन आप बिल्कुल ही मत जाइएगा, नहीं तो आपको एम्बेसी बंद मिलने वाला है। 12 तारीख से दोस्तों फिर से दोबारा इसे ओपन कर दिया जाएगा, तो जो भी काम आपका है वो वहां जाके आप करवा सकते हो। एम्बेसी ऑफ नेपाल की तरफ से दोस्तों ये नोटिस को जारी किया गया। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही कतर सेंट्रल बैंक से आ रही है। तो कतर सेंट्रल बैंक की तरफ से दोस्तों ईद की छुट्टियों का अनाउंसमेंट किया गया है। तो जितने भी वहां पे साथियों, जैसा कि आपको फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है या फिर करेंसी एक्सचेंज स्टोर है, इंश्योरेंस कंपनी है, फाइनेंस है, इन्वेस्टमेंट्स ऑफिशियल कंसल्टेंट्स है, सभी को 10 जुलाई 2022 10 जुलाई 2022 से लेकर 12 जुलाई 2022 तक दोस्तों ये बंद मिलेगा। 13 जुलाई 2022 से दोस्तों फिर से इसे ओपन कर दिया जाएगा। तो इन जगहों पे कहीं पे भी यदि आप काम करते हो किसी भी सेक्टर में, जो कि आपको मैंने बताया, तो इस सेक्टरों में दोस्तों लगभग 2 से 3 दिनों की छुट्टी का अनाउंसमेंट किया गया है।
अगली खबर की ओर साथियों चलते जो कि साथियों आ रही है पब्लिक अथॉरिटी ऑफ अशगाल की तरफ से। तो पब्लिक अथॉरिटी ऑफ अशगाल की तरफ से दोस्तों एक रास्ते को बंद करने का अनाउंसमेंट किया गया है लगभग नौ दिनों के लिए। तो ये आठ जुलाई से लेकर सोलह जुलाई तक ये बंद रहेगा। ये बंद रहेगा दोस्तों अल क्रोंची स्ट्रीट से लेकर ये जो जाता है अल सेरेटोन इंटरसेक्शन, अल मीना इंटरसेक्शन। तो दोस्तों इस रास्ते को बंद किया जाएगा। बंद करने का दोस्तों रीजन ये कुछ कंस्ट्रक्शन वगैरह का काम है, कुछ डेकोरेटिंग वगैरह का काम करना है, इसी को लेकर पब्लिक अथॉरिटी ऑफ अशगाल की तरफ से बंद करने का अनाउंसमेंट किया गया। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते जो कि जकात फंड की तरफ से आ रही। तो साथियों बताना चाहूंगा आपको जकात फंड की तरफ से इस बार जो है लगभग तेरह मिलियन कतरी रियाल का दोस्तों डिस्ट्रीब्यूशन किया गया अलग अलग देशों के लिए। यानी दोस्तों लगभग आप मान के चल सकते हैं साथियों बहुत भारी मात्रा में लोगों को भेजा गया इस सिर्फ महीने यानी जून के महीने में अलग अलग देशों को जो जरूरतमंद देश है उन लोगों को भेजा गया। अगली खबर की ओर साथियों चलते जो कि बहुत ही बड़ी खबर है साथियों। वीडियो के स्क्रीन पे एक फोटो मैं आपको दिखा रहा हूं साथियों। ये एक सूफी संत हैं जो कि अफगानिस्तान के रहने वाले थे और इंडिया में काफ़ी दिनों से ये रह रहे थे। दोस्तों इनका जो नाम था ख्वाजा ज़रीफ बाबा, जो कि लगभग पैंतीस साल की उम्र के पैंतीस साल की उम्र के थे। इनको दोस्तों महाराष्ट्र के नासिक शहर में गोली मार के कल गोली मारकर कल के दिन इसकी हत्या कर दी गई। फिलहाल दोस्तों इसकी छानबीन अभी चल रही है कि क्यों मारा गया, नहीं मारा गया। फिलहाल इसका जो हमलावर था वो मारकर उसी टाइम वो भाग गया। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।